ICICI Bank Zero Balance Saving Account दोस्तो आज किस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस प्रिकार से आप घर बैठे ICICI Bank में Zero Balance Saving Account मिन्स इस्टा माइन अकाउंट किस प्रिकार से आप सिर्फ और सिर्फ पांच मिनट के अंदर खोल सकते हैं ICICI Bank आपको घर बैठे Zero Balance Account Opening की facility देती है तो यहाँ पे अब आप ICICI Bank में घर बैठे सिर्फ और सिर्फ पांच मिनट के अंदर अपने एक Zero Balance Account खोल सकते हैं इस वीडियो के अंदर हमने आपको Complete Process बताया है कि कैसे आपको अकाउंट खोलना है Account Opening की journey start करने से पहले दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि अगर आप ICICI Bank में ICICI Insta Mine Account खोलते हैं तो इसमें आपको क्या-क्या benefits मिल जाता है और अगेन हम discuss करेंगे कि कैसे आपको जो है वो अकाउंट खोलना है सबसे पहले अगर हम बात करें तो यह जो अकाउंट होगा Completely Zero Balance अकाउंट होगा साथ में दोस्तों यहाँ पे आपको Visa का Card गया जाता है साथ में आपको Instant यहाँ पे Virtual Card मिल आएगा आप जैसे ही अकाउंट खोलेंगे Instant आपको Card मिल आएगा उसके बाद आपका जो Physical Card होगा वो आपके घर पे Within 7 Days के अंदर आ जाएगा आपको इस अकाउंट में चेकबुक का भी Facility मिल जाता है साथ में दोस्तों आप जैसे ही अकाउंट खोलते हैं Instant आपको यहाँ पे आपका अकाउंट नमबर FSC Code सब कुछ मिल जाता है आप यहाँ पे ICICI Bank की Mobile Banking, Internet Banking का भी इस्तमाल कर पाएंगे इवन आपको इस अकाउंट की KYC कराने के लिए भी आपको बैंक नहीं जाना है आपको दोस्तों यहाँ पे Video KYC का Facility जो है वो मिलता है आप Video KYC के माध्यम से अपने इस अकाउंट की कंप्लीट KYC कर सकते है साथ में दोस्तों आप अपने इस अकाउंट से फोन पे, Google पे, Paytium जैसे Apps का भी बहुत ही असानी से आनन्द ले सकते है इंस्टेंट आप फोन पे, Google पे जो है दोस्तों बना सकते है तो ये जो फैसलीटी है आपको इस सेविंग अकाउंट के अंदर देखने को मिलता है तो बिना टाइम वेस्ट की फटाफट से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और हम देख लेते हैं कि किस प्रकार से दोस्तों आप ICICI बैंक में घर बैटे पाच बिनट के अंदर किस प्रकार से अपना एक जीरो बाइलेंस अकाउंट आप खोल सकते हैं तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट की फटाफट से इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं ICICI बैंक में ओलाइन सेविंग अकाउंट ओपन करने के लिए आपको हमारे इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अकाउंट ओपनिंग की लिंक दी जाएगी आप लिंक पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा दोस्तों ICICI इंस्टा माइन अकाउंट कंप्लेटली एक जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट है जिसके अंदर आपको कोई भी पैसे भविस से में मेंटेन करने की जरूरत नहीं है यह जो अकाउंट है सिंपल 4 स्टेप्स में करने के बाद करने के बाद नीचे आपको पर्मानेंट अकाउंट नमबर करना छाते है तो यहां पर अपना पैन नमबर फिल करना है आपके pen card के उपर आपका pen number लिखा होता है तो आप इस box में photovert से अपना pen number फिल करेंगे और pen number फिल करने के बाद नीचे कुछ Tomson Conditions आपको दिखा जाते हैं आप इस box को टिक करेंगे आप जैसे ही यहाँ पे अपनी mobile number और यहाँ पे complete details डालके इंटर करते हैं तो ICICI Bank आपके mobile number और आपके email ID पे एक six digit की verification code भेजती है तो यहाँ पे फटाफट से आप अपनी OTP complete फिल करेंगे दोस्तो अपनी सारी information complete फिल करने के बाद आप दूसरे step में पहुंच जाते हैं जहाँ पे आपको अपने account को अधार कार्ट से यहाँ पे verify करना होता है तो आपके सामने कुछ ऐसा box दिखाए जागा यहाँ पे आपको options मिलता है इंटर यूर अधार number तो यहाँ पे आपको अपनी अधार number अधार संख्या इस box में complete आपको फिल करने हैं और अधार number फिल करने के बाद नीचे आपको send OTP का एक options मिलता है आप send OTP वाले options पे click कर देंगे यह अधार कार्ट को आप जैसे ही यहाँ पे fill करके send OTP पे click करते हैं आपके अधार कार्ट से आपका जो भी phone number लिंक होगा उस पे उदाई के तरब से आपको एक six digit की OTP भेजी जाती है तो यहाँ पे आप अपनी इस box में अपनी आधार OTP complete फिल कर देंगे अपने अधार कार्ट को OTP के साथ successful verify करने के बाद यहाँ पे आपका application number जनरेट हो जाता है आपका mobile number और आपकी email ID और आपकी pen card की जो details है वो यहाँ पे आपको दिखाई जाती है नीचे के तरब personal information का option आता है आपका name complete लिखा होगा यहाँ पे meridial status का option आता है आप single है या married है जो भी है यहाँ से आप select करेंगे place of city का option आता है तो यहाँ पे जहाँ पे भी आपका जन्म हुआ है उस जगह का आप name fill करेंगे occupations का option आता है दोस्तों तो यहाँ पे आप क्या काम करते है dependent है, professional है, salary है या self-employed है यहाँ पे आप जो भी है वो select करेंगे occupation select करने के बाद यहाँ पे आपको occupation type का option आता है तो आपका क्या occupations है यहाँ पे आप occupations अपनी type select करेंगे यहाँ पे हमने salary select किया है तो यहाँ पे government या private या partnership किस company में हमारा job है तो यहाँ पे हमें वो select करना होगा तो यहाँ पे हम private limited select करते है source of income का option आता है तो यहाँ पे हमने salary select किया है तो salary का option आता है income range आपका जो सलाना आया है वो कितना है तो यहां पे आप अपना income range select करेंगे उसके बाद दोस्तों यहां पे education का option आता है आपने पढ़ाई कहां तक complete की है तो अगर आप graduate होंगे post graduation होंगे आपकी जो भी education है यहां से आप select करेंगे select करने के बाद नीचे आपको continue का एक options मिलता है आप continue वाले options पर click कर देंगे दूसरी step complete फिल करने के बाद आप तीसरे step पर आजाते हैं आपको name of organization का option आता है तो यहां पर जिसक भी company में काम करते हैं अपनी जो company की name है वो आप इस box में फिल करेंगे आपका year of experience कितना है वो यह यहां पर फिल करेंगे आपके debit card पर क्या name print आप करना चाहते हैं वो फिल करेंगे आपका यहां पर follows का name आता है तो यहां साथ चेक आउट कर सकते हैं अपनी mother's का name यहां पर आपको complete फिल करना है अगर आपने account में किसी nominee को add करना चाहते हैं तो आप इस box में टिक करेंगे न complete फिल करने के बाद आप चौथे step में आ जाते हैं जहां पर आपका permanent address जो है वो यहां पर आपको देखने को मिलते हैं आपका जो name है वो आपको देखने को मिलता है यहां पर जोस्तो state का option आता है तो आप state पे click करेंगे अपनी state सरक करेंगे city का option आता है तो यहां से आप कीचे आपको एक कंट्निव का बटन मिलता है आप कंट्निव वाले ऑप्षण पर क्लिक कर देंगे सारे इंफोर्मेशन को complete करने के बाद जैसे ही आप क्लिक करते हैं यहां प्रिव्यू का पेज आता है अब अभी तक जितने सारे इंफोर्मेशन पहले फिल किया होंगे वह य यहां पर ठीक है आप continue कर सकते हो अगर आपने कोई भी ऐसा डिटेल्स इंटर कर दिया है जो गलत है तो यहां से आप बैक करके उससे सुधार सकते हो आपको यहां पर continue वाले बटन पर क्लिक करना है आप continue वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो आप आखरी आपके मोबाइल लंबर पर दुबार ओटीपी भीजा जाएगा तो यहां पर अपना ओटीपी complete फिल करेंगे और verify ओटीपी वाले options पर क्लिक करेंगे दोस्तों आप जैसे ही verify ओटीपी वाले options पर क्लिक करते हैं यह जो है आपको funding वाले पेज पर लेके आ जाता है जहां पर आपको अपने account में funding करना होता है दोस्तों ICIC का यह bank पहले zero balance account था मतलब यहां पर आपको कोई initial funding तो नहीं करना था अभी जो account है completely zero balance account है लेकिन यहां पर आपको funding mandatory कर दिया गया है तो यहां पर आपको funding करना होगा जो की minimum 11,200 रुपए आपको अपने account में डालने होंगे तो यहां पर हम अपने account में funding कर लेते हैं amount हम डालने के बाद हम नीचे आएंगे और नीचे आने के बाद यहां पर हम इस account में जो है वो funding करेंगे तो यहां पर बहुत सारे options मिल जाते हैं आप कोई भी options से यहां पर अपने account में funding कर सकते हो account में पैसे डालने के बाद यहां पे आपको एक PDF डाउनलोड हो जाता है जहां पे आपकी जो भी details है वो भी इस PDF में दिखाई जाती है जैसे कि आपका name, आपका complete details, आपकी account की, आपकी account number सब कुछ आपको इस PDF के अंदर देखने को मिल जाता है इस PDF के अंदर आप अपने account details को चेक कर सकते हैं लेकिन यह जो दोस्तो account है, अभी limited KYC के साथ open हुआ है तो आपको इसकी full KYC, वीडियो KYC के माध्यम से click करना होगा तो आप proceed वाले options आपको नीचे एक मिल जाता है आप proceed वाले options पे click करेंगे तो आपका जो call है वो वीडियो KYC, एजेंट को transfer किया जाता है तो यहाँ पे अब आपको अपनी account की वीडियो KYC complete करनी है वीडियो KYC बहुत ही simple process है, यहाँ पे आपको एजेंट के साथ जुणना है और यहाँ पे अपनी basic details आपको एजेंट के साथ share करना है और यहाँ पे जो आपकी वीडियो KYC है वो complete हो जाती है तो दोस्तों यहाँ पे कुछ इस प्रकार से आपको ICICI bank में इंस्टा माइन account जो की एक zero balance saving account है आपको इसी प्रकार से यहाँ पे account खोलना है जब आपकी यह account open हो जाती है आप भविस्य में इस account में कोई भी पैसे रखे या न रखे इसके उपर आपको ICICI bank कोई भी चार्ज नहीं करती है यह जो process है complete हो जाएगा तो आपको एक mail भी receive हो जाएगा और यहाँ पे within 7 days के अंदर आपके घर पे यहाँ पे ICIC bank का कीटा जाएगा जिसमें आपका ATM card और checkbook आपको मिल लाएगा आप net banking और mobile banking की registration जो है बहुत ही आसानी से कर सकते हैं यहाँ पे आप देख सकते हो हमारी KYC है तो यह approved हो चुकी है तो कुछ इस प्रकार से यहाँ पे आप अपना account open करेंगे इस वीडियो को दोस्तों हम यहीं पे खतम करते हैं मिलते हैं किसी इंट्रेस्टिंग वीडियो में तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए टेक केर बाई बाई